Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK e learning platform में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से यूपीएससी में आई हुई एग्रीकल्चर की एक इंपॉर्टेंट जॉब के बारे में डिस्कस करूंगा। काफ़ी अच्छी वैकेंसी आई हुई है, इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो आपकी वन लाख रुपीज़ से ऊपर रहेगी। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो आप इसमें अप्लाई करिएगा और इसमें ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं। यूपीएससी की तरफ से दोस्तों जो है senior agriculture engineer, agriculture engineer और Agriculture Chemist की वैकेंसीज आई हुई हैं। तो इस वीडियो में इसके बारे में हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आपने अभी तक Agriculture GK ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए, क्योंकि हमारे ऐप पे इंडिया में होने वाले सभी एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कोर्सेज मिल जाएंगे आपको अफोर्डेबल प्राइस पे, आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको फ्री ई बुक्स मिल जाएंगी, आपको फ्री आईसीआर का नोट्स मिल जाएगा और जो भी एग्जाम्स होते हैं उनकी जो अपडेट्स वगैरह होती हैं वो आपको वहाँ पर डेली शेयर की जाती हैं। तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल करिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है। और इसके अलावा अगर आपने अभी तक Agriculture GK चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आप सभी को एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट सबसे पहले प्रोवाइड की जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं अब जो है इस वैकेंसी के बारे में। दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैंने जो इसका ऑफिशियल स्क्रीनशॉट ऐड किया हुआ है, ये मैंने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से लिया था। Union public service commission UPSC की तरफ से जो है जो वैकेंसीज आई हुई है, इसमें पहली पोस्ट आपकी रहेगी Senior agriculture engineer के नेम से। आप देख सकते हो ये आपकी वैकेंसी है और ये वैकेंसी आपकी जो है ministry of agriculture and farmer welfare में आई हुई है। और इसमें आपका जो जॉब रहेगी वो आपकी farm machinery training and testing institute में रहेगी। इसमें कुल आपकी जो है सेवन वैकेंसीज है, नंबर ऑफ वैकेंसीज में कुल आपकी सेवन रहेंगी। ऑल इंडिया वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यूआर के लिए फोर वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए वन वैकेंसी, ओबीसी के लिए दो वैकेंसीज है इसमें, और एससी और एसटी के लिए वैकेंसीज नहीं है। अगर बात की जाए पे स्केल के बारे में, जो आपकी सैलरी रहेगी वो लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग रहेगी। आपको जो है सड़सठ हज़ार सात सौ से दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ मिलेगा। काफ़ी अच्छा इसमें पे स्केल आपको मिलने वाला है। तो आप अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसमें अप्लाई करिएगा। अगर बात की जाए एज लिमिट के बारे में तो इसमें 40 ईयर से ऊपर वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये आपकी यूआर और ईडब्ल्यूएस के लिए है और 43 ईयर आपकी रहेगी ओबीसी के लिए। तो अगर आपकी एज इसके अंडर है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर बात की जाए एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में तो इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास डिग्री इन एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग और डिग्री इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग होनी चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्लस आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बारे में यहाँ आप पढ़ सकते हो, experience in operation and maintenance of tractor, agriculture machinery and allied equipment including Teaching experience in any government and private listed organisation, यानी कि अगर आपके पास जो है टीचिंग का भी अनुभव है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। जिनके पास टीचिंग का अनुभव है पाँच साल का एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, वो इसके लिए एलिजिबल हैं। और जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन रहेगी वो आपकी रहेगी post graduation in agricultural engineering. दूसरी आपकी पोस्ट है इसमें Agriculture Engineer के नेम से। इसमें आपकी जो वैकेंसी है ये आपकी ministry of agriculture and farmer welfare में आई हुई है और जो आपका जॉब रहेगी वो farm machinery training and testing institute में आपकी रहेगी। नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें एक है जो कि ओबीसी के लिए है, आप देख सकते हैं। और इसका जो आपका पे स्केल रहेगा वो आपका लेवल सेवन के अकॉर्डिंग चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ रहेगा। काफ़ी अच्छा पे स्केल इसमें भी है आपका। और जो एज लिमिट रहेगी इसमें वो थर्टी थ्री ईयर रहेगी। ओबीसी की वैकेंसी है तो ये ओबीसी के लिए एज लिमिट है। अगर बात की जाए एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में तो इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपके पास जो है डिग्री है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। प्लस आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये आपका जो एक्सपीरियंस है ये आपका जो है testing and evaluation of agriculture machinery from central government और स्टेट गवर्नमेंट और यूटी, या अगर आपके पास जो है किसी भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में अगर टीचिंग का है अनुभव तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके पास गोल्डन चांस है। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी एक ही है, लेकिन अगर आपके पास, अगर आप जो है कहीं पर टीच कर रहे हो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग दो साल से, आपके पास उसका एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे। प्लस यहाँ पर जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दी हुई है वो आपकी one year practical experience of mechanised farming practices है। नेक्स्ट आपकी पोस्ट रहेगी Assistant chemist की पोस्ट, जिसको आप Agriculture Chemist भी बोल सकते हैं। ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति में आई हुई है vacancy. Central ground water board में आपकी पोस्टिंग होगी और इसमें आपकी यूआर के लिए टोटल वन वैकेंसी है। कुल आपकी इसमें एक ही वैकेंसी रहेगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसमें जो आपका पे स्केल रहेगा वो आपका जो है सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये पर मंथ रहेगा। काफ़ी अच्छा पे स्केल इसमें आपको मिलने वाला है। अगर आपकी एज लिमिट तीस साल से ऊपर है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो, थर्टी ईयर वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं या इसके बिलो वाले। और इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपकी masters degree in chemistry, organic chemistry, physical chemistry, inorganic chemistry, analytical chemistry या agriculture chemistry and soil science. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप सॉइल साइंस या एग्रीकल्चर केमिस्ट्री में ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और यहाँ पर जो, जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दी हुई है वो क्या दी हुई है आपकी two year experience in ground water analysis and ground water chemistry, work, work from any recognised institute और ऑटोनॉमस बॉडी और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन।
तो ये आपका यहाँ पर मेंशन है, इसको आप पढ़ सकते हो। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो तो आप, तो आप इसमें अप्लाई करिएगा। बाकी मैं इसमें अप्लाई करने की लिंक और जो नोटिफिकेशन की लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात की जाए एज लिमिट के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपकी पहली पोस्ट है Senior agriculture engineer की, इसमें फोर्टी ईयर्स, Agriculture Engineer के लिए थर्टी थ्री ईयर्स और Assistant chemist के लिए थर्टी ईयर एज लिमिट रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस जो इसकी ऑफिशियल पीडीएफ है उसमें मेंशन नहीं है, जो मुझे डिफरेंट वेबसाइट से मिला है मैंने यहाँ पर वो ऐड कर दिया है। तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से या अपने टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा। तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को या व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगी जैसे ही इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको। जो वेबसाइट पर अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो जो है राइटन टेस्ट के बेसिस पे होगा। पर्सनल इंटरव्यू आपका हो सकता है या आपका मेडिकल टेस्ट हो सकता है या आपका जो है वॉक इन इंटरव्यू हो सकता है। इसके बेसिस पे आपका जो है इसमें सिलेक्शन हो सकता है। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो गया। बाकी इसमें अप्लाई करने की लिंक वगैरह आई थिंक इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ रहेगी। मैंने देखा था इसकी ऑफिशियल पीडीएफ में केवल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे करके आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें एप्लीकेशन फ़ीस आपकी केवल ट्वेंटी फाइव रुपीज़ रहेगी। बाकी मैं इसके ऑफिशियल पीडीएफ की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहां से इसको आप पढ़ पाओगे और इसमें अप्लाई कर पाओगे। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यूपीएससी की जॉब के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरह की एग्रीकल्चर जॉब की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, all the best.